400 का vargmul कैसे निकालें अभी हम समझेंगे। vargmul को लिखते हैं अपना अंडरूट के द्वारा। अभी हम जो विधि काम में ले रहे हैं वो है आपका abhajya gunakkhand vidhi। इस विधि के द्वारा आप बिल्कुल आसानी से जो परफेक्ट स्क्वायर नंबर है उनका vargmul निकाल पाएंगे। एक छोटी सी ट्रिक भी मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। देखिए 400 को कैसे लिख सकते हैं हम, 4 गुणा 100 लिख सकते हैं। इसका अंडरूट है, इनका पूरा का अंडरूट आएगा और इनका अलग-अलग अंडरूट लिख सकते हैं। ठीक है, 4 का अंडरूट 2, 100 का अंडरूट 10, कितना आ गया। ये तो है आपका। देखिए ऐसे शॉर्टकट मारने का तरीका। फुल तरीका क्या है, इसके abhajya gunakkhand करेंगे। देखिए abhajya gunakkhand का मतलब क्या होता है ये आपको मालूम होना चाहिए। किसी भी संख्या को अभाज्य संख्या के गुणा के रूप में लिखना। यह अभाज्य संख्या कौन सी होती है, 2 3 5 7, 1 से लेकर 10 तक की अभाज्य संख्या है। तो सर्वप्रथम इसमें 2 का भाग देते हैं। तो जैसे 400 में हमने 2 का भाग दिया, कितना मिल गया, 200। फिर इसमें 2 का भाग जा रहा है क्या, यस, कितना, 100 बार। 100 में 2 का भाग 50 बार। 50 में 2 का भाग जा रहा है क्या, यस, कितना, 25 बार। 25 में 2 का भाग नहीं जा रहा है, 3 का नहीं जा रहा है, 5 का भाग जा रहा है, कितना, 5 बार। फिर 5 में 5 का भाग आपका 1 बार, 1 आ गया, मतलब आपके प्रोसेस पूरा हो गया। यह जो है ये आपके इसके हाँ, गुणनखंड है, जिसमें 2 कितनी बार आ रहा है, 1 2 3 4 5 कितनी बार है आपका। हमें क्या चाहिए इसका vargmul, दो समान संख्या का जोड़ा, दो समान संख्या का जोड़ा, दो समान संख्या का जोड़ा, प्रत्येक जोड़े में से इसको हमने एक बार यहाँ लिख देना है। कितना आ गया ये, 20 आ गया। तो इस तरीके से 400 के vargmul हमने निकालना सीखा। Surendra khilery YouTube पर सर्च करें और हमारे अन्य video देखें।